Hello everyone, good morning, स्वागत है आप सभी का online study zone में। आज के इस वीडियो में बात करने वाले हैं रेलवे Ntpc एग्जाम्स में जितने भी पूछे गए Algebra के क्वेश्चंस थे वो मैं आपके साथ डिस्कस करने वाला हूं। तो आज के इस वीडियो में क्वेश्चंस बहुत कम लिए गए हैं, मैंने सिर्फ और सिर्फ दस क्वेश्चंस लिए हैं। अगर आपका डिमांड रहा और आपका रिस्पांस अच्छा रहा तो अगले वीडियो में हम लोग और भी क्वेश्चंस देखेंगे और साथ ही साथ जो कि एसएससी में भी पूछे जाते हैं उस टाइप से भी क्वेश्चन हम लोग कर रहे हैं, ठीक है। तो इस वीडियो को एंड तक देखिए और आपका जो भी रिस्पांस है नीचे कमेंट्स करके जरूर बताइएगा आपको वीडियो कैसी लगी, और मैं आपको बेस्ट अप्रोच बताऊंगा कि इस टाइप के क्वेश्चंस को किस तरह से किया जाना चाहिए था एग्जाम्स में। चलिए शुरू करते हैं। तो देखिए आज के इस वीडियो का फर्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या बनता है कि यदि x plus one by x equal to two दिया गया हो, देखिएगा इस क्वेश्चन को कितना सिंपल से दिया गया था और पिछले बार ये एग्जाम्स में पूछा भी गया। आप देख सकते हैं कि x plus one by x equal to value दिया गया है दो के बराबर और हमसे पूछा क्या है कि x cube plus one by x cube. देखिएगा कितना लंबा क्वेश्चन पूछा गया था, लेकिन बहुत ही सिंपल सी बात क्वेश्चन पे पूछी गई है। X के power eighteen plus one by x के पावर एटीन। अब आप बताइए कि इस क्वेश्चन को कैसे करेंगे। देखिए बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है, इसमें कुछ भी नहीं किया गया। अगर हम इस वैल्यू को ध्यान से देखें तो यहाँ पे क्या है, अगर हम वन प्लस वन यानी कि x की जगह पे वन रखें तो क्या ये सेटिस्फाइड नहीं कर रहा है? बिल्कुल कर रहा है कि वन वन प्लस वन यानी कि इधर भी दो आपका इधर भी दो, दोनों तरफ इक्वल हो जा रहा है। तो कह सकते हैं कि अगर x की वैल्यू हम वन रख दे तो बिल्कुल कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो हम इस क्वेश्चन में जो हमसे पूछा जा रहा है यहाँ पे हम x x की वैल्यू रखते हैं, यानी कि वन प्लस यहाँ पर भी वन हो जाएगा और नीचे भी आपका वन प्लस वन। तो कहने का मतलब दो बटे दो यानी कि एक इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा, जो कि हम ऑप्शन नंबर सी को टिक कर सकते हैं। बताइए कोई दिक्कत नहीं। चलिए कह रहा है कि p के किस मान के लिए द्विघात समीकरण four x square minus two p plus one x plus p plus four equal to zero के मूल बराबर होंगे। देखिए सबसे पहला पॉइंट तो आपको समझना होगा कि मूल बराबर होने का मतलब क्या होगा। द्विघात समीकरण में जब मूल बराबर होता है तो उस कंडीशन में हम क्या करते हैं कि बी स्क्वायर बराबर फोर ए सी, ये चीज़ आपने जरूर पढ़ रखी होगी। बी स्क्वायर बराबर फोर ए सी करते हैं, ठीक है। कोई भी समीकरण अगर दिया रहता है, मान के चलिए अगर हमारे पास कोई समीकरण है A x square plus b x plus c equal to zero, तो उस इस समीकरण को हम इस फॉर्म में तोड़ते हैं, इनके मूलों को बराबर करते हैं। क्लियर। अब बात करते हैं क्वेश्चंस में। क्वेश्चंस में समीकरण हमारा क्या लिखा गया, four x square minus two into p plus one और यहाँ पे एक्स है और प्लस में पी प्लस फोर, ठीक है, राइट साइड में जीरो के बराबर है। ये हमारा एक समीकरण दिया गया और इस समीकरण को जो कि पूछा जा रहा है कि इसके मूल बराबर होंगे, तो यहाँ पे हमें p की वैल्यू निकालनी है, ठीक है। तो देखिए हम इस इस क्वेश्चन को इस फॉर्मूले पे यानी कि इस कंडीशन पे बैठाते हैं। देखिए तो b square minus four a c तो आपका बी आपका ये है, ए है और ये टोटल आपका बी हो गया, ये सी हो गया, ठीक है। तो हम बी स्क्वायर यानी कि टू प्लस वन का होल स्क्वायर कर देंगे। यहाँ पे माइनस को भी लेता हूँ, लेकिन स्क्वायर करेंगे तो उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा आपका, ये कि आपका माइनस में इसको लेंगे तो आपका प्लस में हो जाएगा, तो इसलिए मैं उसको मैं नहीं ले रहा हूँ। क्लियर। राइट साइड में करेंगे तो फोर ए सी, तो देखिए फोर ए कितना है, फोर है, सी कितना है, तो सी आपका टोटल हो जाएगा पी प्लस फोर, तो मैंने यहाँ पे पी प्लस फोर रखा, ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं। अब इस क्वेश्चन को तोड़ते हैं, तो इसको करेंगे तो क्या होगा, चार पी प्लस वन का होल स्क्वायर हो जाएगा, राइट साइड में four into four into P plus four है कि नहीं, देखिए ठीक है, चार से चार इसको खत्म करते हैं। अब हमारे पास क्या बचा, P square plus one plus two P हो जाएगा, इसका स्क्वायर मैंने तोड़ दिया, प्लस बी का होल स्क्वायर, राइट साइड में हो जाएगा हमारा फोर पी प्लस जो कि सोलह, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। अब इस क्वेश्चन को हम थोड़ा एक तरफ ला देते हैं, तो देखिए यहाँ पे क्या कर सकते हैं कि पी स्क्वायर माइनस में टू पी हो जाएगा और यहाँ पे आपका माइनस में पंद्रह, राइट साइड में जीरो। अब हमें यहाँ पे इक्वेशन तोड़ना होगा, ठीक है, यानी कि फैक्टर को तोड़ना पड़ेगा। तो फैक्टर तोड़ने के लिए मैं ये कह सकता हूँ कि यहाँ पे हम अगर जो कि इसको कुछ इस तरह से हम तोड़ दें, पी माइनस फाइव और इंटू पी प्लस जो कि थ्री, बताइए पाँच तीन पंद्रह भी हो जाएगा, पाँच में से दो जाएगा तीन आपका आ जाएगा, यानी हम कह सकते हैं इक्वल टू जीरो। तो पी की वैल्यू क्या आ गई, पी की वैल्यू फाइव और यहाँ पे पी की वैल्यू माइनस थ्री, जो कि माइनस में पॉसिबल नहीं, करेक्ट आंसर आपका पी होगा फाइव के बराबर। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हम किसे टिक करेंगे, जो कि ऑप्शन नंबर किसे ए को टिक कर सकते हैं। अगर आप फैक्टर नहीं तोड़ना चाहते तो भी इसको आप कर सकते हो, देखो कैसे। उसके करने के लिए हम क्या कर सकते हैं कि पी स्क्वायर माइनस में two P equal to fifteen कर देते हैं, ठीक है। अब हम यहाँ पे ये देखेंगे कि पी का वैल्यू क्या रखा जाए कि हमारा राइट साइड में पंद्रह के बराबर हो जाए। तो वहाँ पे आप पी के जगह पे पंद्रह पाँच रख करके देखिए, पाँच पच्चीस पच्चीस, पच्चीस में से दस घटाएंगे तो पंद्रह आ जाएगा। इस तरह से भी कर सकते हैं, इस तरह से भी कर सकते हैं, जो आपको अच्छा लगे आप वो कीजिए, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। देखिए अगला प्रश्न भी कुछ इसी तरह से दिया गया, जो सेकंड क्वेश्चन था उसी तरह से कि के के किस मान के लिए समीकरण x square plus two into k minus four x plus two k equal to zero के बराबर होगा। सेम टू सेम इसमें भी वही किया गया, इसमें भी कुछ नहीं करना है। जो मैंने आपको ऊपर बताया था कि x square plus two into k minus four और x plus two k equal to zero, तो यहाँ पर भी मूल बराबर करना है, यानी कि बी स्क्वायर बराबर फोर ए सी। ये चीज़ आपको याद रखना हो कि जब मूल बराबर करना होगा तो B square minus B square बराबर फोर ए सी, ठीक है। तो बी स्क्वायर यानी कि अगर कर सकते हैं तो टू के माइनस फोर का जो कि आपका होल स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है, होल स्क्वायर। राइट साइड में फोर ए सी, तो फोर हो गया, ए हो गया आपका यहाँ पे एक है, और सी के जगह पे हम क्या रखेंगे टू के। आई होप कि आप ये बात समझ रहे हैं किस तरह से यहाँ पे किया जा रहा है। अब इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। देखिए अगर इसका स्क्वायर तोड़ेंगे तो क्या हो जाएगा चार और के माइनस फोर का होल स्क्वायर, राइट साइड में हो जाएगा फोर इंटू टू के, चलो फोर इंटू टू के कर देते हैं, चार एक से गुना होगा तो आपका खत्म हो गया, चार से चार खत्म। अब हम यहाँ पे क्या करते हैं, इसका फैक्टर तोड़ लेते हैं, सॉरी इसका मतलब कि तोड़ लेते हैं, तो ए माइनस बी का whole square, A square plus B square minus में टू ए बी, यानी कि आठ के बराबर में दो के। अब इसको एक, एक तरफ लाते हैं तो के स्क्वायर माइनस दस के प्लस सोलह इक्वल टू जीरो। अब हमें फैक्टर यहाँ पे देखना होगा, तो देखिए कि आठ दूनी की सोलह और आठ दो दस, यानी करेक्ट आंसर हमारा आठ और दो हो जाएगा। Right answer option number C को टिक कर सकते हैं, आठ और दो, ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। चलिए आगे बढ़ते हैं और अगला प्रश्न देखिए क्या कह रहा है कि एक्स स्क्वायर प्लस तेरह एक्स प्लस फोर्टी टू, ये सभी क्वेश्चंस पूछा गया है, मैं ऐसा नहीं है कि अपने से लेकर आया हूँ कहीं से क्वेश्चंस, देख सकते हैं आप सभी सभी के सभी क्वेश्चंस ऑलरेडी पूछे जा चुके हैं। Four forty two equal to zero के बराबर है, हमसे एक्स की वैल्यू पूछा जा रहा है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि हमें फोर्टी टू लाना है और कितना होता है, अगर फैक्टर को ध्यान में रखें तो क्या होगा, सात छः के बयालीस और सात छः जोड़ेंगे तो तेरह भी हो जाएगा। तो अगर हम कुछ इस तरह से अगर लिख दें, अगर इसको हम कुछ इस तरह से लिख दें कि सिक्स और आपका ये सेवन, बताइए दोनों का फैक्टर इसको करेंगे तो आपका ऊपर में आ जाएगा कि नहीं आ जाएगा। तो x की वैल्यू क्या आ जाएगी, माइनस सिक्स और minus seven. Right answer will be option B, कोई प्रॉब्लम नहीं है, इस तरह से आप आसानी से कर सकते हैं। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन भी ट्राई कर लेते हैं। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, काफ़ी अच्छा प्रश्न है ये तो आपका डायरेक्ट फार्मूला ही पूछा गया, एक्स एक्स प्लस वाई का होल स्क्वायर, ठीक है, और माइनस में एक्स माइनस वाई का होल स्क्वायर दिया गया और इसकी वैल्यू आपसे पूछी गई है। देखिए अगर a square a plus b का होल स्क्वायर माइनस में ए माइनस बी का होल स्क्वायर रहता है तो इसका डायरेक्ट हमारा जो फार्मूला होता है वो होता है क्या, सॉरी इसका डायरेक्ट जो फार्मूला होता है फोर एक्स वाई होता है, ठीक है, फोर एक्स वाई। लेकिन एक और इसका कंडीशन, एक और फार्मूला ये होता है कि इसको अगर हम कुछ इस तरह से लिख दें, ए स्क्वायर प्लस में x minus sorry x minus y का होल स्क्वायर, तो वहाँ पे हमारा जो फार्मूला बन जाएगा x square plus y square, ये हो जाएगा। तो ये दोनों फार्मूले मोस्ट इंपॉर्टेंट है, बार बार रिपीट होते हैं, आप इनको याद रखेंगे। ठीक है, अगर बीच में माइनस हो तो फोर एक्स वाई, बीच में प्लस हो तो two into x square plus y square. चाहो तो आप इसको तोड़ सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है, तोड़िएगा तो आपका वही आएगा। ए प्लस बी का होल स्क्वायर तोड़िए और माइनस में a plus a minus b का होल स्क्वायर तोड़ेंगे तो दोनों कटने के बाद आपका यहाँ पे टू एक्स वाई प्लस में टू एक्स वाई दोनों जुड़ करके फोर एक्स वाई हो जाता है। ठीक है, उम्मीद करते हैं कि ये बात आपने समझ ली होगी। चलिए आगे बढ़ते हैं। देखिए अगला प्रश्न यहाँ पे क्या कह रहा है कि f x equal to two x square minus five x plus two का सही गुणनखंड चुने। देखिए ये क्वेश्चन देख सकते हैं पिछली बार एग्जाम्स में ही पूछा गया, तो कैसे करेंगे, तो यहाँ पे लिखा गया टू एक्स स्क्वायर माइनस में फाइव एक्स प्लस टू और यहाँ पे हमसे पूछा इसका गुणनखंड क्या होगा, इसका फैक्टर क्या होगा। तो इसको करने के लिए दो मेथड, या तो आप पहले फैक्टर तोड़ सकते हो या फिर हम यहाँ पे ऑप्शंस का पुटिंग कर सकते हैं। अगर हम x minus two equal to zero को उठा करके देखें तो x बराबर टू, x बराबर टू अगर हम रखने के बाद अगर जीरो आ जाता है तो हम ये कहेंगे कि हमारा ये सेटिस्फाई हो रहा है। तो चलिए इसको हम यहाँ पे x की जगह पे दो रखते हैं। तो अगर हम x के जगह पे दो रखें तो कितना होगा, दो दूनी की चार दूनी की आठ और ये आपका कितना हो जाएगा जो कि पाँच दूनी की दस प्लस दो, यानी कि दस और माइनस दस आपका जीरो आ गया कि नहीं, जीरो। जीरो जब आ जाता है तो फैक्टर हम समझ सकते हैं कि ये हमारा जो कि बिल्कुल सही होगा, x minus two is the correct answer, x minus two जो होगा इस समीकरण का फैक्टर है। ठीक है, तो right answer will be option number A को टिक करेंगे, कोई प्रॉब्लम नहीं है। उम्मीद करते हैं कि ये बात आप समझ रहे हैं किस तरह से यहाँ पे किया जा रहा है। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिए, बहुत अच्छा प्रश्न है और इस क्वेश्चन को करने में बिल्कुल भी आपको समय नहीं लेना। क्वेश्चन को मैं एक बार लिख देता हूँ। क्वेश्चन देखिए हमारा क्या कह रहा है कि zero mine zero point five x plus zero point seven Y, ठीक है, राइट साइड में लिखा गया ज़ीरो पॉइंट सेवन फोर। चलो एक ही समीकरण को रखते हैं और उसी के बाद एक और समीकरण लिखा गया, चलो इस समीकरण को भी लिख ही देता हूँ मैं, zero point three x plus zero point five y equal to दिया गया ज़ीरो पॉइंट फाइव, ठीक है। अब हमें ये बताना है कि यहाँ पे x और y की वैल्यू क्या होगी। देखिए x और y की वैल्यू को फाइंड आउट करने के लिए आप ये सिंपल सा बात करोगे कि दोनों समीकरण को हल करोगे, दोनों समीकरण को इक्वेशन को तोड़ोगे, उसके बाद x y की वैल्यू को निकालोगे। लेकिन मैं आपको ये बोलूँगा कि जितना ज़्यादा आप टाइम लगाओगे उसमें करने में आप उसको ऑप्शंस के थ्रू भी कर सकते हैं। तो मैं क्या करता हूँ, डायरेक्ट यहाँ पे x और y की वैल्यू को पुट करके चेक करता हूँ। अगर हम जी पहले ऑप्शंस को रखें, पहले ऑप्शन हमारा क्या लिखा गया, चलो एक बार मैं ऑप्शंस यहाँ पे लिख देता हूँ, जीरो पॉइंट फाइव और zero point sorry zero point seven into zero point five. उसी तरह से थर्ड में क्या zero point five into zero point seven जो कि आपका सी ऑप्शन है। बी ऑप्शन में क्या लिखा गया zero point six into zero point four और यहाँ पे ज़ीरो पॉइंट थ्री कॉमा दे करके ज़ीरो पॉइंट फाइव, ठीक है, इस तरह से, यानी x और y की वैल्यू है। तो अगर x की जगह पे मैं 0.5 रखूंगा तो ये आपका कितना हो जाएगा 0.35, लास्ट में आपका 5 आ रहा है और यहाँ पे अगर रखूंगा तो 0.35, यानी कि दोनों तरफ गुना करेंगे तो सिंपल सी पॉइंट हटा करके बात करते हैं, ठीक है। पॉइंट हटा करके बात करेंगे तो पैंतीस पैंतीस सत्तर, जो कि हम लास्ट में हमें तो चार लाना है, कह सकते हैं ये हमारा बिल्कुल गलत होगा। उसी तरह से इस इक्वेशंस को देखें तो क्या, इस इक्वेशन को देखिए छः पच्चीस तीस, लास्ट में आपका जीरो और यहाँ पे देखिए सात चौ सात चौका अट्ठाईस, लास्ट में आठ आ जाएगा, तो हम कह सकते हैं ये भी हमारा गलत हो गया, ठीक है। उसी तरह से इसको बात करते हैं, इसको रखें तो कितना होगा, मान के चलिए पॉइंट हटा करके हम बात करते हैं, सिंपल सिंपल पाँच पच्चे पच्चीस, लास्ट में पाँच और सात सत्ते उनचास, यानी कि यहाँ पे देखिए जीरो पॉइंट कितना हो जाएगा जीरो पॉइंट ट्वेंटी फाइव और प्लस में ये आपका अगर यहाँ पे रखें सात सत्ते उनचास जीरो पॉइंट फोर्टी नाइन, तो इन दोनों को आप ऐड करके देखिए नौ और पाँच चौदह, लास्ट में चार दो छः एक सात, आ रहा है कि नहीं आ रहा है, इसके बराबर आ गया कि नहीं आ गया, तो करेक्ट आंसर किसे टिक करेंगे, ऑप्शन नंबर सी को टिक कर सकते हैं बिना किसी दिक्कत के। उसी तरह से यहाँ पर भी पुट करके देख लेते हैं क्या ये हमारा सेटिस्फाई जो एक इक्वेशन कर दिया तो इसको भी तो करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए, ठीक है। तो देखिए अगर हम इसको रखें तो कितना होगा, पाँच तिहाई पंद्रह, जीरो पॉइंट फाइव रखते हैं, चलो जीरो पॉइंट फाइव कर देते हैं, कोई दिक्कत नहीं। उसी तरह से अगर y की जगह पे रखेंगे तो क्या होगा, y की जगह पे रखें तो सात पच्चीस पैंतीस यानी कि थर्टी फाइव, तो जोड़ करके देखिए आ रहा है कि नहीं, फिफ्टी आएगा कि नहीं आएगा, बिल्कुल आ रहा है। तो उम्मीद करते हैं कि ये बात आपने समझा होगा, आपको इसमें इक्वेशंस को तोड़ने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन को ट्राई करते हैं। देखिए अगला क्वेश्चन ये कह रहा है कि a इक्वल टू सिक्सटीन दिया गया, चलो यहाँ पे बनाते हैं, a इक्वल टू सिक्सटीन दिया गया और b इक्वल टू कितना लिखा गया है, b इक्वल टू फाइव दिया गया। और आपसे पूछा क्या है कि a square plus b square plus A B upon में लिखा गया A cube minus B cube की वैल्यू आपसे पूछी जा रही है, ठीक है। तो सिंपल सा फॉर्मूला अगर आपको याद होगा तो आप इस क्वेश्चन को सिंपल सा कर सकते थे। देखिए क्या पूछा गया आपसे, A cube minus B cube यहाँ पे, तो आपको पता होगा कि A cube minus B cube का फॉर्मूला अगर हम देखें तो क्या होता है। A cube minus B cube का फॉर्मूला आपको होगा कि A minus B into A square plus B square plus A B, होता है कि नहीं होता है? यही तो होता है। अब हम यहाँ पे देखें कि अगर इसके जगह पे इतना रखते तो ऊपर नीचे काम खत्म, ऊपर नीचे का काम खत्म, तो बचा आपके पास सिर्फ और सिर्फ ए माइनस बी, लेकिन ऊपर में एक, नीचे आपका ए माइनस बी। तो ए माइनस बी रखने का मतलब क्या हुआ, ए माइनस बी सोलह में से पाँच गए तो कितना हुआ, सोलह में से पाँच गए तो आपको हो गया ग्यारह, वन बटा ग्यारह करेक्ट आंसर होगा, जो कि ऑप्शन नंबर हम बी को टिक कर सकते हैं। बताइए कोई प्रॉब्लम नहीं। तो बहुत सिंपल सिंपल क्वेश्चंस पूछा गया था, इसी तरह के एग्जाम्स में पूछे जाएंगे, बस आपको करने आना चाहिए। तो यहाँ पे मैं सिखाने के लिए है हूँ, तो बस आप वीडियो को देखते रहिए, सीखते रहिए, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। देखिए अगला प्रश्न क्या कह रहा है कि x plus y equal to three दिया गया। देखिएगा इस क्वेश्चन में थोड़ा सा आपको समझना होगा, x plus y equal to three दिया गया, ठीक है, और x plus sorry x into y equal to दो के बराबर है। और हमसे पूछा क्या, हमसे पूछा कि x cube minus y cube की वैल्यू आप बताइए। देखिए अगर आपने हाल ही में, ठीक है, अगर आपने हाल ही में S S C C H S L यानी कि टेन प्लस टू का एग्जाम्स दिया तो आपने ये नोटिस किया होगा कि ये क्वेश्चंस लग रहा था कि हर शिफ्ट के लिए सबसे जो कि फेवरेट क्वेश्चंस माना जा रहा था। हर शिफ्ट में ये क्वेश्चंस पूछा रहा था, दिन में तीन शिफ्ट हो रहे थे, तीनों शिफ्ट में इस टाइप के क्वेश्चंस पूछे जा रहे थे। तो आप ये अंदाज़ा लगा सकते हो कि कितना ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये क्वेश्चंस बनता है, और साथ ही साथ आप खुद देख सकते हो ये क्वेश्चंस कितना बार खुद रेलवे ने भी पूछा है, ठीक है। तो कैसे करते हैं, और इस क्वेश्चन में कुछ भी नहीं है यार, बिल्कुल सिंपल सी बात यहाँ पे कही है। सबसे पहले अगर देखते हैं हम, हम देखिए इस टाइप के क्वेश्चंस को करने के लिए सबसे पहले डायरेक्ट हम चेक करते हैं, हिट एंड ट्रायल करते हैं, ठीक है। यानी कि एक्स और वाई की ऐसी क्या वैल्यू पुट करके हम खुद यहाँ पे देख ले कि ये दोनों सेटिस्फाई हो जाए। अगर सेटिस्फाई हो जाता है तो डायरेक्ट हम निकाल सकते हैं, अगर नहीं होता है, कभी कभी नहीं होता है, तो उस कंडीशन हम जो फॉर्मूला दिया जाता है उस फॉर्मूले के अकॉर्डिंग निकाल लेते हैं। क्लियर। अब हम यहाँ पे देखिए, अगर यहाँ पे x इंटू वाई का जो कि गुना करके दो लिखा गया, तो हम ये कह सकते हैं कि दो गुने एक होगा या फिर एक गुने दो होगा, कोई प्रॉब्लम नहीं। तो दो गुने एक यहाँ पर दो आ जा रहा है। तो अब यहाँ पे हम देखते हैं कि अगर x की जगह पे दो और y की जगह पे एक रखे तो तीन आ रहा है कि नहीं, बिल्कुल हो गया। जब ये हो ही गया तो अब हमें करना क्या है, बस कुछ भी नहीं, यहाँ पे जो हमसे पूछा है उसको रख देते हैं। यानी हम यहाँ पे क्या कर सकते हैं, दो के पावर क्यू, तो दो के पावर क्यू कितना होता है और वन के पावर क्यू करिए, दो के पावर क्यू आठ माइनस एक इक्वल टू सात के बराबर हो जाएगा, ठीक है। लेकिन अगर आप सोच रहे हो तो कि एक गुने दो कर दे, तो देखिए एक गुने दो कर दे तो यहाँ पे आपका माइनस में जाता है जो कि ऑप्शंस में नहीं है, तो आप थोड़ा सा उलट करके इसको रख सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। उम्मीद करते हैं कि ये बात आपने समझा होगा, ठीक है। तो चलिए बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। और अगला प्रश्न देखिए क्या कह रहा है कि दिया गया है कि x plus one by x equal to fifteen दिया गया है। देखिए कैसे करेंगे इस क्वेश्चन को कि x plus one upon में फिफ्टीन, सॉरी वन अपॉन में x लिखा गया और इसकी वैल्यू जो कि फिफ्टीन के बराबर है, और हमसे पूछा ये गया है कि फाइव एक्स अपॉन में five x square minus eleven x plus five की वैल्यू बताइए क्या होगा।
अब इस क्वेश्चन को कैसे करेंगे, तो देखिए बहुत सिंपल सी बात यहाँ पे कही गई, कुछ नहीं करना, हम थोड़ा सा इसको सजाएंगे। कैसे करते हैं, ऊपर में मैं ज्यों का त्यों छोड़ देता हूँ, नीचे में मैं क्या करता हूँ कि देखिए इसको मैं स-, ए, क्या करते हैं इस तरह से कि पाँच एक्स मैं कॉमन लेता हूँ, यहाँ इन दोनों के साथ इसका और इसके मैं पाँच एक्स कॉमन लेता हूँ। तो क्या कर सकते हैं यहाँ पे एक्स, ऐसा क्यों, क्योंकि हमें इसके फॉर्म में लाने के लिए, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने फाइव एक्स कॉमन लिया तो आप कहोगे कि यहाँ पे क्या बचेगा, यहाँ पे से देखिए पाँच के पाँच कटाना है तो हम यहाँ पे कह सकते हैं कि आपका एक्स होगा, ठीक है, क्योंकि हमें पाँच लाना है। अब इसको क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करेंगे तो एक्स एक्स खत्म होगा, यहाँ पे सिर्फ पाँच आ जाएगा, ये आ जाएगा, और माइनस में इलेवन एक्स को ज्यों का त्यों मैं छोड़ देता हूँ, ठीक है। अब इसके आगे हम क्या कर सकते हैं, तो इसके आगे मैं ये कर सकता हूँ, दोनों में से एक्स को कॉमन ले लेते हैं, ऊपर में फाइव एक्स को ज्यों का त्यों छोड़ा और नीचे मैंने एक्स कॉमन ले लिया कुछ इस तरह से, तो यहाँ पे आपका ये हो जाएगा, बताइए कोई प्रॉब्लम नहीं, एक्स से एक्स खत्म, ठीक है। अब यहाँ पे क्या बचा हमारे पास, तो ऊपर में हमारे पास बचा है पाँच, नीचे में है क्या पाँच। अब देखिए x plus one by x की वैल्यू क्या मैं पंद्रह रख सकता हूँ, तो बिल्कुल रख सकता हूँ, पंद्रह में पाँच से गुना करूँगा तो कितना होगा, पंद्रह पचे पचहत्तर, तो यहाँ पे पचहत्तर माइनस में ग्यारह कर देंगे, ठीक है। अब यहाँ पे करेंगे तो x माइनस कितना हो जाएगा, पचहत्तर में से ग्यारह जाएगा तो आपको हो गए चौंसठ। तो देखिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर फाइव वाई जो कि सिक्सटी फोर होगा, लेकिन ऑप्शंस में आपका नहीं था, और ये क्वेश्चन जो कि रेलवे के थ्रू भी स्टार मार्क आंसर यानी कि किया गया था, नेग्लेक्ट किया गया था, तो आप इसको समझ सकते हैं। क्वेश्चन का राइट आंसर होना चाहिए था फाइव बाई सिक्सटी फोर, ठीक है, लेकिन ऑप्शंस में आपका मैच नहीं कर रहा था। तो मुझे उम्मीद है कि आपने ये सारे क्वेश्चंस को समझ लिया होगा काफ़ी ईजी तरीके से। अब मैं क्या बताना चाहता हूँ, देखिए आपके Ntpc एग्जाम्स में मैथ्स का पोर्शन कितना है, Ntpc में मैथ्स का जो दिया गया वो कितना नंबर दिया गया, थर्टी नंबर, यानी कि तीस क्वेश्चंस आपके मैथ्स के रहेंगे। और अगर आप काफ़ी अच्छे तरीके से प्रिपरेशन कर रहे हैं तो इस तीस में से तो आप ट्वेंटी सिक्स प्लस कर सकते हो काफ़ी ईजिली, क्योंकि ज़्यादा टफ क्वेश्चंस आपको नहीं मिलेंगे इसी तरह के क्वेश्चंस सारे चैप्टर से, चाहे अर्थमेटिक हो या फिर एडवांस हो। तो अगर आप अच्छे से प्रिपरेशन करेंगे तो आप तीस बाई तीस भी कर सकते हैं, लेकिन नॉर्मल भी आप ट्वेंटी सिक्स तो प्लस कर ही सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। तो अगर मुझे उम्मीद है कि अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, और इस तरह की और वीडियो को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑन रखिए। यहाँ पे आपको इस तरह की रोजाना नई वीडियोस मिलती रहती है। मिलते हैं किसी और वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। Thanks for watching, keep watching, keep learning, have a good day.